स्वागत है एक बार फिर से आप सभी साथियों का Drishti pcs के UPPSC current update programme में। मैं हूं सलमान और आज हम उन सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे जो कि उत्तर प्रदेश में पिछले हफ्ते जो खबरें महत्वपूर्ण रही, जो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। तो इस एपिसोड के जो भी सवाल बनाए गए हैं उन्हीं महत्वपूर्ण खबरों के तर्ज पर बनाए गए हैं, जिससे कि आगामी परीक्षा में जो भी समसामयिकी से संबंधित सवाल आने वाले हैं तो उसका एक पूर्वाकलन हो सके कि संभावित प्रश्न जो आगामी परीक्षा में आने वाले हैं वो किन किन क्षेत्रों से आते हैं या किस तरह के बनाए जा सकते हैं। तो एपिसोड की शुरुआत करते हैं मानचित्रों से। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य का मानचित्र यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है। तो आप सभी को बताना है कि उत्तर प्रदेश में स्थित चित्रकूट जिले की सीमाएं उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों के साथ साझा होती है। अगर चित्रकूट की स्थिति को हम देखें तो चित्रकूट कुछ यहाँ पर स्थित है और इससे संबंधित जिले हैं बांदा, फतेहपुर, कौशाम्बी और प्रयागराज। यानी कुल मिलाकर के उत्तर प्रदेश के चार जिले चित्रकूट के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं कि जो चित्रकूट जिला है उसकी जो दक्षिणी सीमा है वो मध्य प्रदेश के कुछ जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करती है। तो होमवर्क में आप सभी को यही बताना है कि चित्रकूट की जो दक्षिणी सीमा है वो मध्य प्रदेश के किन किन जिलों के साथ साझा होती है, ये आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। आइए अब देखते हैं कि इस एपिसोड का पहला सवाल क्या बनाया गया है। सवाल है, निजी पार्क विकसित करने के लिए राज्य सरकार कितने प्रतिशत ब्याज पर ऋण उपलब्ध करवाएगी? विकल्प है एक प्रतिशत, तीन प्रतिशत, पांच प्रतिशत या छह प्रतिशत। तो उत्तर प्रदेश राज्य में निवेश को बढ़ावा देने के लिए खासकर जो निवेशक है, जो यहाँ पर निवेश करना चाहते हैं, उनसे जो भी समस्याएं संबंधित होती है, खासकर भूमि को लेकर के बहुत ज्यादा समस्याएं उत्तर प्रदेश में देखी गई हैं, तो उनके लिए भूमि की उपलब्धता बनी रहे, इसी के लिए राज्य सरकार के द्वारा एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है, जिसकी वजह से एमएसएमई विभाग ने एक प्लेज योजना बनाई है, जिसके अंतर्गत यहां पर कोई भी व्यक्ति कम से कम दस एकड़ में निजी पार्क विकसित करके उसके कोई भूमि खंड को किसी निवेशक से बेच सकता है और इसके लिए यानी कि यह जो पार्क वह व्यक्ति निर्मित करेगा उसके लिए सरकार एक प्रतिशत ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराएगी। और जब तक यह ऋण अदा नहीं हो जाता तो यह जो जमीन होगी वो सरकार के पास गिरवी रहेगी। तो इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर हैं। हालांकि मोटी-मोटी बातों को मैंने बता दिया है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर दो बातें महत्वपूर्ण है कि जो यह निजी पार्क विकसित किया जाएगा उसमें कम से कम दस एकड़ जमीन में पार्क विकसित किया जाना चाहिए और यह योजना किसके द्वारा बनाई गई है, उत्तर प्रदेश के एमएसएमई विभाग द्वारा, और इस योजना को कहते हैं प्लेज योजना। तो यहाँ ये दो बातें महत्वपूर्ण हो जाती है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर था एक प्रतिशत हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा कर लेते हैं। सवाल पूछा गया है, अमरूद उत्पादन में उत्तर प्रदेश राज्य का देश में कौन सा स्थान है? विकल्प है पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। तो अभी हाल ही में राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड की एक रिपोर्ट आई है जिसके अंतर्गत अमरूद उत्पादन में उत्तर प्रदेश राज्य का देश में पहला स्थान है। अगर बात करें कि उत्तर प्रदेश का अमरूद उत्पादन में पूरे देश में कितना प्रतिशत हिस्सा है, तो 21.78 प्रतिशत, यानी कि देश में जो कुल अमरूद का उत्पादन है उसमें से अकेले 21.78 प्रतिशत अमरूद जो है उत्तर प्रदेश में उत्पादित किया जाता है। तो इससे संबंधित ये कुछ महत्वपूर्ण बातें रहे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सवाल है, जी ट्वेंटी की बैठक 11 एवं 12 फरवरी को राज्य में कहां आयोजित की जाएगी? विकल्प है नोएडा, आगरा, गाजियाबाद या गोरखपुर। तो आप सभी को पता होगा कि भारत जो है इस बार जी ट्वेंटी देशों की अध्यक्षता कर रहा है और इसके अंतर्गत देश के विभिन्न शहरों में इसकी बैठकें आयोजित की जाएंगी। तो अभी आगामी जो बैठक इसकी होने वाली है 11 एवं 12 फरवरी को, इसकी बैठक की जो आयोजन की जाएगी वो आगरा में की जाएगी और इसके अंतर्गत जो महिला सशक्तिकरण है उसके ऊपर भी यहाँ के प्रतिनिधि, यानी कि जी ट्वेंटी में जो भी देश शामिल है उसके प्रतिनिधि इस महिला सशक्तिकरण के ऊपर जो आयोजित सम्मेलन होगा उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। उसके बाद अगले ही दिन आगरा में, जैसा कि आप सभी को पता है कि ताजमहल पूरे विश्व में प्रसिद्ध है, तो वहां पर जाकर के इसका नजारा भी यहाँ के प्रतिनिधि देखेंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सवाल है, राज्य के कितने व्यक्तियों को Padam Award से सम्मानित किया जाएगा? विकल्प है 6, 7, 8 या 10। तो उत्तर प्रदेश के 8 व्यक्तियों को Padam Award से सम्मानित किए जाने का फैसला सरकार द्वारा किया गया है। इसमें उत्तर प्रदेश के भूतपूर्व मुख्यमंत्री को, जो कि मुलायम सिंह यादव जी हैं, उनको मरणोपरांत इस अवार्ड से सम्मानित किए जाने का भी फैसला किया गया है। यानी कि मुलायम सिंह यादव को मरणोपरांत पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। और बाकी वह कौन से व्यक्ति हैं, किस क्षेत्र से जुड़े हैं, इसकी लिस्टिंग यहां पर दी हुई है। इसका स्क्रीनशॉट आप लोग जरूर ले लें, जिससे कि जब रिवीजन आप लोग कर रहे हो तो आपसे कोई भी व्यक्ति का नाम छूट ना सके, क्योंकि इन किसी भी व्यक्ति का नाम दे करके आपसे प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, क्योंकि अवार्ड के मामले में पद्मश्री, पद्म विभूषण से एक ना एक प्रश्न हर साल जरूर रहता है। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। उत्तर प्रदेश देश में सर्वाधिक बिजली कनेक्शन देने वाला कौन सा राज्य बन गया है? विकल्प है पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। तो उत्तर प्रदेश जो है पहला राज्य बन गया है जो सर्वाधिक बिजली कनेक्शन देने में कामयाब रहा है। अगर बात करें पिछले आठ वर्षों में तो तकरीबन एक दशमलव चार सात करोड़ नए कनेक्शन देकर के उत्तर प्रदेश ने पहला स्थान प्राप्त कर लिया है। वहीं अगर बात करें दूसरे नंबर पर तो महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पर तमिलनाडु है। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा पहला हो जाएगा। चर्चा कर लेते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। अगले प्रश्न को देखने से पहले आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक सूचना है और सूचना यह है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो आगामी मेंस की परीक्षा आयोजित की जाएगी उसके लिए दृष्टि संस्थान की ओर से दृष्टि लर्निंग ऐप के माध्यम से ऑनलाइन मोड में आप सभी के लिए कक्षाएं प्रारंभ कर दी गई है। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर विशेषताएं दी हुई है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा आपकी कोई क्वेरी है या इस पाठ्यक्रम में आप प्रवेश लेने के इच्छुक है उससे संबंधित कोई क्वेरी है तो इस दिए गए संपर्क नंबर पर संपर्क करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और इस कोर्स में प्रवेश लेकर के दृष्टि संस्थान के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए चर्चा करते हैं अगले प्रश्न पर। सवाल बनाया गया है NIRF ranking 2022 के अनुसार उत्तर प्रदेश के टॉप 10 विश्वविद्यालयों में से पहला स्थान किसका है? विकल्प है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, एमिटी यूनिवर्सिटी या किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी। तो NIRF के द्वारा अभी एक रैंकिंग प्रदान की गई है विश्वविद्यालयों को लेकर के और इस रैंकिंग की सूची में अगर हम बात करें तो पहला जो स्थान है वो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का है। यह जो सूची जारी की गई है यह वर्ष 2022 के लिए जारी गई है। यहाँ पर एक बात यह ध्यान रखने वाली है कि यह जो विश्वविद्यालय दिए हुए यानी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की अगर हम बात करें तो यह उत्तर प्रदेश में पहले स्थान पर है, ना कि NIRF ranking में पहले स्थान पर है। NIRF की पहली रैंकिंग में कोई अन्य विश्वविद्यालय है, लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करते हैं यानी कि वह संस्थान या वह विश्वविद्यालय जो कि उत्तर प्रदेश से चुने गए हैं उनमें पहले स्थान पर बीएचयू यानी कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का स्थान आता है। आइए बात कर लेते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों की। तो बीएचयू का नाम जैसा कि पहले बताया उत्तर में कि सबसे पहले स्थान पर आया है और इसकी रैंकिंग की अगर बात करें ऑल इंडिया NIRF ranking 2022 में इस यूनिवर्सिटी को छठा स्थान यानी कि ओवरऑल अगर हम NIRF ranking की बात करते हैं तो बीएचयू का छठा स्थान है, लेकिन उत्तर प्रदेश के मामले में इसका जो स्थान है वह पहला है। वहीं अगर दूसरी की हम बात करते हैं तो दूसरा स्थान अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को मिला है और इसकी ओवरऑल रैंकिंग यानी कि NIRF ranking की बात करें तो उसमें इसको ग्यारहवां स्थान दिया गया है। तो ये इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। सवाल है, निम्नलिखित में से किस सैनिक स्कूल में पहली बार बालिकाओं को भी प्रवेश की अनुमति दी गई थी? विकल्प है कैप्टन मनोज पांडे सैनिक स्कूल, कर्नल मनोज पांडे सैनिक स्कूल, कैप्टन राजेश पांडे सैनिक स्कूल या मेजर मनोज पांडे सैनिक स्कूल। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है ए वाला है, यानी कि कैप्टन मनोज पांडे सैनिक स्कूल में पहली बार बालिकाओं को भी प्रवेश के लिए अनुमति दी गई थी। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को अगर देखें तो लखनऊ स्थित कैप्टन मनोज पांडे सैनिक स्कूल में ऐसा पहली बार हुआ है जब लड़कियों को एडमिशन दिया गया है। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो इस स्कूल की स्थापना 15 जुलाई 1960 में हुई थी और यह देश का पहला सैनिक स्कूल था। लेकिन इसके बाद देश में अन्य जगहों पर 27 सैनिक स्कूल खोले गए और बाद में कारगिल वॉर के जो शहीद थे मनोज पांडे जी के नाम पर इसका नामकरण कर दिया गया बाद में, और इसका नाम अब हो गया है कैप्टन मनोज पांडे सैनिक स्कूल और यह सैनिक स्कूल देश का पहला सैनिक स्कूल है। तो ये इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें रहे, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चर्चा कर लेते हैं। राष्ट्रपति भवन स्थित Mughal garden कब बनकर निर्मित हुआ था? विकल्प है 1911, 1917, 1923 या 1928। यह प्रश्न देखने में तो स्टैटिक है, लेकिन इसका संबंध जो है अभी हाल ही की घटना से है, क्योंकि Mughal garden का नाम अभी सरकार के द्वारा बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया है। तो हो सकता है इससे संबंधित कोई सवाल आगामी परीक्षा में पूछ लिया जाए, तो इसी को ध्यान में रखते हुए इस प्रश्न को हमारे इस एपिसोड में शामिल किया गया है। तो इसका सही उत्तर है 1928। आइए बात कर लेते हैं इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं पर। सबसे पहले तो ये Mughal garden यानी कि अगर वर्तमान की बात करें अमृत उद्यान का चित्र है, यह कैसा दिखता है। यह तकरीबन 106 साल पुराना है। इसकी बात अगर करें तो केंद्र सरकार ने राष्ट्रपति भवन में स्थित Mughal garden का नाम बदलकर अब अमृत उद्यान कर दिया गया है। एडविन लुटियंस ने साल 1917 से वाइसराय हाउस बनाने की शुरुआत की थी, यानी कि भारत में जब वाइसराय हाउस बनाने की शुरुआत की गई वर्ष 1917 में, तभी से इसकी भी शुरुआत कर दी गई, यानी कि Mughal garden बनाने की शुरुआत भी तभी से ही की गई थी। और यहाँ पर कई तरह के फूल पौधे और पेड़ों की प्रजातियां लगाई गई थी। वर्ष 1928 में Mughal garden बनकर तैयार हुआ था। ध्यान रखिए कि प्रश्न में पूछा गया है कि यह कब बनकर निर्मित हुआ था, यह नहीं पूछा गया है कि इसका निर्माण कब से शुरू किया गया था।
तो निर्मित यानी कि इसका निर्माण कार्य जो पूरा हुआ था वर्ष 1928 में हुआ था, जबकि इसकी शुरुआत तकरीबन 1917 से ही कर दी गई थी। और इसके अंतर्गत अगर बात करें जो Mughal garden है, यह ताजमहल और जम्मू और कश्मीर के बगीचों से प्रेरित है। इसके अंतर्गत इसे चार भागों में बांटा गया है, जिसके अंतर्गत चतुर्भुजकार भाग, लंबा बाग, पर्दा बाग और वृत्ताकार बाग यहाँ पर बनाए गए हैं। तो ये इससे संबंधित महत्वपूर्ण बातें रही कि हो सकता है इससे संबंधित कोई सवाल बनाया जा सके, तो आप सभी इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर ये जो चार बाग दिए हुए हैं ये भी महत्वपूर्ण हो सकते हैं, क्योंकि इन्हीं में से किसी एक का नाम दे दिया जाए और पूछ लिया जाए यह किसका हिस्सा है, तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा, यदि अमृत उद्यान रहेगा तो अमृत उद्यान हो जाएगा, और अगर Mughal garden रहेगा तो आपका सही उत्तर Mughal garden हो जाएगा। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। सवाल है, Bharat parv 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? विकल्प है विज्ञान भवन, रायसीना हिल्स, लाल किला या उद्योग भवन। तो Bharat parv 2023 लाल किला में आयोजित किया जा रहा है। 26 जनवरी से 31 जनवरी के बीच इसका आयोजन किया जा रहा है। और अभी हाल ही में केंद्रीय संस्कृति, पर्यटन और डोनर मंत्री जी के रेड्डी ने Bharat parv 2023 का उद्घाटन लाल किले के प्रांगण में किया है और इसका जो आयोजन है 26 से 31 जनवरी के अंतर्गत किया जा रहा है। इसके अंतर्गत जो भी विभिन्न क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र हैं उनके साथ साथ विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के जो भी सांस्कृतिक मंडलों द्वारा सांस्कृतिक प्रदर्शन, एक अखिल भारतीय फूड कोर्ट और पैंसठ हस्तकला स्टॉलों के साथ एक अखिल भारतीय शिल्प बाजार का भी इसके अंतर्गत प्रदर्शन किया जाएगा। तो इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें रहे, जहां पर यह ध्यान रखने वाली बात है कि इसका आयोजन कब से कब किया गया है, इसका साथ ही साथ इसका उद्घाटन किसने किया है और यह कहां पर मनाया जा रहा है। तो ये तीन बातें यहां पर मुख्य रूप से हैं जो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण है। चलते हैं आगे की तरफ। सवाल है, पाकिस्तान के विरुद्ध किए गए सर्जिकल स्ट्राइक में किस लड़ाकू विमान का उपयोग किया गया था? विकल्प है Sukhoi thirty K twelve, Mirage 2000, MiG 21 या जगुआर। आप सभी को पता होगा कि अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में भारत के दो लड़ाकू विमान सुखोई थर्टी के ट्वेल्व और Mirage 2000 के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से एक पायलट की मृत्यु भी हो गई है। तो इसी से संबंधित ये सवाल बनाया गया है। सर्जिकल स्ट्राइक जो पाकिस्तान में किया गया था भारत के द्वारा, उस टाइम पर Mirage 2000 लड़ाकू विमान का इस्तेमाल किया गया था। आइए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को देख लेते हैं। तो सबसे पहले अभी जैसा कि मैंने बताया, मध्य प्रदेश स्थित मुरैना में अभ्यास के दौरान Mirage 2000 और Sukhoi 30 M K I fighter plane जो है दुर्घटनाग्रस्त हो गए हैं और पाकिस्तान के बालाकोट में जो सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी उसमें Mirage 2000 लड़ाकू विमान के जरिए ही इस घटना को यानी कि सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था। और Mirage 2000 की अगर हम बात करें तो ये फ्रांस निर्मित एक लड़ाकू विमान है जिसका निर्माण जो राफेल फाइटर प्लेन है या राफेल फाइटर जेट है उसी कंपनी ने इसका निर्माण किया है। और यह जो फाइटर प्लेन है यह डबल इंजन से लैस है और यह बमबारी कराने में और मिसाइल गिराने में भी काफ़ी माहिर है। इसके साथ ही साथ 1800 राउंड प्रति मिनट की दर से गोले बरसा सकता है यह फाइटर प्लेन, यानी कि इसकी जो घातकता है वह यहीं से पता लग सकती है कि प्रति मिनट 1800 राउंड गोले दागे जा सकते हैं इस लड़ाकू विमान से। और इसके साथ ही साथ 6.3 टन वजन का जो गोला बारूद है यह ले जाने में सक्षम है। अगर इसके चित्र की बात करें या देखें या कैसे दिखता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Mirage 2000 के यहाँ पर चित्र है और साथ ही साथ सुखोई 30 एम के आई जो कि अभी हाल ही में दोनों एक अभ्यास के दौरान दुर्घटनाग्रस्त हो गए हैं, यहाँ पर इनका चित्र प्रदर्शित किया गया है। तो ये रहा आज के एपिसोड का अंतिम सवाल और हमें उम्मीद है कि इन सवालों के माध्यम से जिन सूचनाओं को, जिन तथ्यों को आप तक पहुंचाया गया वो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।